दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UP ITI 2024 online apply के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप यूपी से आईटीआई करना चाहते हैं तो उसका एडमिशन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा, जिसको देखकर आप आसानी से अपना UP ITI का फॉर्म भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले S C V T U P dot in की ये ऑफिशियल साइट पर आना है। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, डायरेक्ट आप उस लिंक के द्वारा इस पोर्टल पर आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने से यहाँ पर जो आपका फॉर्म का यहाँ पर जो शुल्क की बात करें तो यहाँ पर सामान्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ पचास रुपये और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ पचास रुपये फॉर्म भरने का चार्ज है। और यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन की तिथि की बात करें तो यहाँ पर दस जुलाई दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट है। अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो यहाँ पर आप चार अगस्त दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपके फॉर्म में किसी प्रकार का संशोधन करना है, कोई गलती हो गई है, तो यहाँ पर अभ्यर्थी अपने आवेदन को भरने तथा उसका भुगतान करने के पश्चात अड़तालीस घंटे तक संशोधन कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑनलाइन आवेदन इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन पेज है ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है। यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको एप्लीकेंट नेम इन इंग्लिश, यहाँ पर इंग्लिश में नाम लिखना है इस तरीके से। यहाँ पर दोस्तों इंग्लिश में नाम लिखना है और यहाँ पर आपका आवेदक का नाम हिंदी में, तो यहाँ पर आपको हिंदी में नाम लिखेंगे इस तरीके से। आप नाम लिखेंगे, स्पेस देंगे तो ऑटोमेटिक लिखा जाएगा। अगर नाम ऑटोमेटिक नहीं लिखाता है हिंदी में तो यहाँ पर यदि आपको हिंदी में टाइपिंग करने में असुविधा हो रही है तो यहाँ पर गूगल इनपुट टूल्स इस पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक दूसरी विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपनी भाषा यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे इस तरीके से आपको। तो यहाँ पर दोस्तों आप इसे कॉपी करके और यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं। इस तरीके से अपना हिंदी में नाम डाल देंगे। यहाँ पर दोस्तों father's name in English, English में फादर्स नेम आएगा, यहाँ पर हिंदी में आएगा, यहाँ पर मदर्स नेम इंग्लिश और यहाँ पर हिंदी में। उसके बाद में यहाँ से आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर कैटेगरी आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद में यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे और इस बॉक्स पर टिक करेंगे और सेंड ओटीपी, ओटीपी भेजें इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों इस बॉक्स पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर यस कर देना है। आप द्वारा भरे गए मोबाइल नंबर पर ओटीपी गया है तो यहाँ पर ओके करेंगे। आपके मोबाइल पर ओटीपी गया है, ओटीपी यहाँ पर डालेंगे और वेरीफाई एंड प्रोसेस सत्यापन करें इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस में राजकीय अथवा निजी अथवा राजकीय एवं निजी आईटीआई में प्रवेश लेने के लिए आवेदन करने हेतु कृपया निम्न विकल्पों में से किसी एक का चयन करें तथा आगे की प्रक्रिया को पूरा भरें। ऑनलाइन आवेदन पत्र का प्रिंटआउट निकालें। तो यहाँ पर दोस्तों आप राजकीय गवर्नमेंट आईटीआई में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर निजी प्राइवेट में या फिर राजकीय गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों में, तो यहाँ पर आप जिसमें भी लेना चाहते हैं, अगर आप ओनली गवर्नमेंट में ही चाहते हैं तो गवर्नमेंट सेलेक्ट करेंगे या फिर दोनों में तो दोनों में इस तरीके से आपको यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट बटन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर आएगी। दोस्तों यहाँ पर फिर आपकी अगली स्टेप आती है यहाँ पर स्पाउस नेम। तो यहाँ पर पति या पत्नी का नाम, अगर शादी हो गई है तो यहाँ पर पति पत्नी का नाम डाल सकते हैं। यहाँ पर जेंडर, आप मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आता है आपका सब कैटेगरी। यहाँ पर आप फिजिकल हैंडीकेप में आते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ इसमें किसी कैटेगरी में नहीं आते हैं तो आप इसे ऐसे ही रहने देना है। उसके बाद में अगर डिसेबिलिटी में आते हैं तो अपनी डिसेबिलिटी का यहाँ पर प्रकार आपको सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पर अगर माइनॉरिटी कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज सीधे एन ए कर सकते हैं, इनमें से नहीं आते हैं तो। उसके बाद में यहाँ पर आता है ईमेल आईडी, तो यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देना है इस बॉक्स। तो यहाँ पर दोस्तों आपको डोमिसाइल मूल निवासी स्थान, अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे, अन्य प्रदेश से हैं तो यहाँ पर जैसे दोस्तों आप जैसे अन्य प्रदेश सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर होम डिस्ट्रिक्ट हट जाएगा ऑटोमेटिक। यहाँ पर अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका स्टेट है वो। उसके बाद में यहाँ पर अदर स्टेट डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल देंगे। अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों जैसे उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको होम डिस्ट्रिक्ट, आपका होम डिस्ट्रिक्ट क्या है वो यहाँ पर इस लिस्ट में से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में होम तहसील, या आपकी तहसील क्या है तहसील सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर होम ब्लॉक, आपका होम ब्लॉक कौन सा है वो इसमें से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में आता है यहाँ पर परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पर इस बॉक्स में आपको अपना फुल परमानेंट एड्रेस डाल देना है। यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, उत्तर प्रदेश जो भी हो, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट नेम डाल देंगे और यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे। और यहाँ पर दोस्तों परमानेंट फ़ोन नंबर, स्थायी फ़ोन नंबर डाल देना है इस बॉक्स में। यहाँ पर दोस्तों आपका लोकल एड्रेस, यहाँ पर एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस, यहाँ पर पत्र व्यवहार के लिए पता, अगर दोनों एड्रेस आपका सेम है तो इस डब्बे पर सेम इस पर क्लिक कर देंगे। अलग से आप देना चाहते हैं तो अलग से भी दे सकते हैं। उसके बाद में save and go to next step, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर फिर आपकी अगली स्टेप आती है क्वालिफाइंग एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अहंकारी शिक्षक योग्यता। तो यहाँ पर आठवीं के बेस से आप आईटीआई करना चाहते हैं तो आठवीं सेलेक्ट करेंगे, दसवीं के बेस से करना चाहते हैं तो दसवीं उत्तीर्ण सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इस पर टिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको दसवीं में आपका क्या क्या था, यहाँ पर जैसे आपको दसवीं उत्तीर्ण विज्ञान एवं गणित विषयों के साथ है तो ये सेलेक्ट करेंगे, और दसवीं उत्तीर्ण टेन प्लस टू व्यवस्था व्यवस्था के अंतर्गत विज्ञान एवं गणित विषयों के साथ अलग अलग न्यूनतम 40 प्रतिशत अंकों के साथ हैं तो ये सेलेक्ट करेंगे। या फिर यहाँ पर दोस्तों टेन प्लस टू व्यवस्था के अंतर्गत भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं गणित विषयों के साथ हैं तो इस पर टिक करेंगे। या फिर यहाँ पर दोस्तों आप दसवीं पास है और टेन प्लस टू व्यवस्था के अंतर्गत अथवा समकक्ष तथा शारीरिक दक्षता, ऊंचाई आपकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और वजन बावन किलोमीटर और सीना इक्यासी सेंटीमीटर, सामान्य फूला हुआ पचासी सेंटीमीटर तथा एम बी बी एस योग्यता धारक चिकित्सक द्वारा विषय विशेष हेतु प्रदत्त चिकित्सा स्वास्थ्य प्रमाण पत्र आपके पास में है तो ये सेलेक्ट करेंगे। आपके पास में दसवीं उत्तीर्ण विज्ञान एवं गणित विषयों के साथ उत्तीर्ण, उसी क्षेत्र में व्यावसायिक विषय के साथ उत्तीर्ण या इसके समकक्ष, तो आप जो भी है आपके पास में इस लिस्ट में से आपको सेलेक्ट कर लेना है। या फिर नॉर्मली आपको किसी अदर यूनिवर्स अदर बोर्ड से किया है जिसमें नॉर्मल आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं, ये अपने अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आता है आपका, यदि अभ्यर्थी ने सीबीएसई बोर्ड से दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है तो सीजीपीए कॉलम में सीजीपीए भरें तथा उसका प्रतिशत निकालकर सौ पूर्णांक के सापेक्ष प्राप्तांक भरें। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जूनियर हाई स्कूल आठवीं की डिटेल्स दे देना है। यहाँ पर आठवीं बोर्ड का नाम, यहाँ पर कॉलेज स्कूल का नाम, यहाँ पर रोल नंबर और यहाँ पर पासिंग ईयर कौन से ईयर में आपने आठवीं पास किया है वो सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर सब्जेक्ट विषय डाल देंगे, आठवीं में क्या था, यहाँ पर टोटल मार्क पूर्णांक, तो यहाँ पर टोटल कितने का होता था आठवीं में, मान लीजिए 600 का, यहाँ पर कितने आए हैं तो यहाँ पर 510, इस तरीके से आपको अपना ये नंबर दे देना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आता है, अगर आप दसवीं के बेस से भर रहे हैं यहाँ पर तो दसवीं क्लास यहाँ पर यूपी बोर्ड से किया है या सीबीएसई बोर्ड या फिर आईसीएसई बोर्ड या फिर अदर बोर्ड, तो जैसे अदर बोर्ड से है तो अदर बोर्ड सेलेक्ट करके यहाँ पर उसका नाम दे सकते हैं। यूपी बोर्ड से है तो यूपी बोर्ड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको कॉलेज स्कूल का नाम डाल देना है और यहाँ पर दोस्तों रोल नंबर डालना है। यहाँ पर पासिंग ईयर, यहाँ पर सब्जेक्ट क्या था आपका टेंथ में, ऑल लिख सकते हैं या फिर सभी सब्जेक्ट के नाम भी लिख सकते हैं। यहाँ पर पूर्णांक आपका यहाँ पर टोटल कितने का होता था और यहाँ पर कितने नंबर आए हैं, यहाँ पर इस तरीके से आपको लिख देना है। तो यहाँ पर आपके परसेंटेज निकल जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर नेम ऑफ प्रीवियस आईटीआई, पिछला आईटीआई का नाम, यहाँ पर दोस्तों अगर आपने पिछला आईटीआई दिया है किया है तो उसका आईटीआई का नाम यहाँ पर डाल देना है। और यहाँ पर name of the previous ITI trade, अगर ये डिटेल्स है तो डाल सकते हैं, अदरवाइज इसे खाली छोड़ देना है। दोस्तों यहाँ पर आपको वरीयता अंक हेतु विशेष श्रेणी का चयन, यहाँ पर दोस्तों अगर आप राज्य स्तरीय खिलाड़ी प्रमाण पत्र है आपके पास में, या फिर राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में कार्यरत कर्मचारी के आश्रित पुत्र पुत्री हैं, या फिर इनमें से जो भी है तो वो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। अगर नहीं है तो इन्हें खाली छोड़ सकते हैं ऐसे ही। उसके बाद में यहाँ पर अपना लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ अपलोड करना है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो फ़ोटोग्राफ है, यहाँ पर लेटेस्ट फ़ोटो मैक्सिमम आपका 50 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में 50 केबी से कम इसका साइज होना चाहिए तो अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका signature, upload your latest scan signature, जो कि 50 केबी से कम साइज होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपलोड कर देना है। अपलोड इमेज पर क्लिक करके इस तरीके से आपको अपना फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड कर देना है। उसके बाद में save and go to next step, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों अगली स्टेप आती है आवेदित कोर्स ग्रुप चयन करें। तो यहाँ पर दोस्तों ग्रुप ए और ग्रुप बी, यहाँ पर दो ग्रुप में यहाँ पर आईटीआई प्रदर्शित होंगे। तो यहाँ पर ग्रुप ए में अलग-अलग जो कोर्सेज होते हैं वो यहाँ पर प्रदर्शित होंगे। तो यहाँ पर जैसे आपको ग्रुप ए में करना है तो ग्रुप ए सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों फिर आपको स्थानीय आरक्षण हेतु विकल्प चयन करें। तो यहाँ पर आपको कौन सा आईटीआई चाहिए, आपके जो एड्रेस है उसके नज़दीकी चाहिए। मान लीजिए आपको गृह जनपद में चाहिए तो गृह जनपद सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो भी आपके जनपद में है वही आईटीआई की लिस्ट यहाँ पर प्रदर्शित होगी। यहाँ पर दोस्तों आपने जैसे मान लीजिए ग्रुप ए सेलेक्ट किया है और यहाँ पर आपको आपके नज़दीकी आपके जनपद में ही आईटीआई चाहिए, तो यहाँ पर जी जो भी आपके नज़दीकी जनपद में जितने आईटीआई पढ़ते हैं वो यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी। तो मान लीजिए आपको इनमें से जो भी आईटीआई सेलेक्ट करना है, मान लीजिए आपको ये आईटीआई सेलेक्ट करना है तो इस पर टिक करेंगे और चुने, इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी IT चयनित आईटीआई में जो सूची है वो कितने कोर्स होते हैं वो यहाँ पर दिख जाएंगे। जैसे यहाँ पर आपको इस लिस्ट में से मैकेनिक इलेक्ट्रिकल व्हीकल चाहिए एससीवीटी से, तो ये सेलेक्ट करेंगे। तो जो भी पहले प्रेफरेंस डालेंगे तो वही मिलता है आपको। तो अपने अकॉर्डिंग ये जो भी आपको पहले आईटीआई चाहिए, पहले जो भी ट्रेड चाहिए उसी का सिलेक्शन कीजिएगा। तो यहाँ पर नीचे की साइड में आप जैसे ही टिक करेंगे तो यहाँ पर आपका आईटीआई जो सेलेक्ट किया है यहाँ पर देख सकते हैं आपका मैकेनिक इलेक्ट्रिकल व्हीकल एससीवीटी ये आ जाएगा। उसके बाद में मान लीजिए आपको यहाँ पर सेकंड चाहिए, तो जैसे आपको स्टेनोग्राफर की चाहिए इसी कॉलेज में, इसी आईटीआई में, तो ये सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर इसका नाम यहाँ पर नीचे आ जाएगा। मान लीजिए आपको दोस्तों आपके तहसील लेवल में चाहिए तो यहाँ पर तहसील लेवल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर पूरे ज़िले में, या फिर विकासखंड लेवल पर चारों आपको चाहिए तो चारों जगह सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके जितने भी प्रदेश है, सारे प्रदेश के ज़िले में जो भी आईटीआई है वो यहाँ पर उसकी लिस्ट प्रदर्शित होगी। तो मान लीजिए आपको जो भी चाहिए, मान लीजिए ये चाहिए तो इस पर टिक करेंगे और चुने, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर नीचे की साइड में आप देख सकते हैं ये जो आईटीआई सेलेक्ट किया है उस पर टिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे इस पर टिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी उसमें जो कोर्सेज होते हैं वो यहाँ पर उसकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी।
अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर हटाएं वाले ऑप्शन पर टिक करके हटा भी सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आपको दोस्तों ग्रुप बी का भी चाहिए तो ग्रुप बी भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पर आपके जो होम डिस्ट्रिक्ट है उससे नज़दीकी जनपद के अंतर्गत दोनों में चाहिए तो यहाँ पर दोनों के आपको यहाँ पर जो प्रदर्शित हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप ग्रुप बी का यहाँ पर देख सकते हैं। तो मान लीजिए आपको ग्रुप बी में ये सा, ये वाला चाहिए तो ये चुने, इस पर टिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपके द्वारा भरे हुए शैक्षणिक योग्यता अथवा ग्रुप के अनुसार चयनित आईटीआई में कोई भी व्यवसाय उपलब्ध नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर प्रदर्शित होगा। तो आपकी जो क्वालिफिकेशन डाला है उसके अकॉर्डिंग ग्रुप बी के लिए यहाँ पर प्रदर्शित नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर आप चाहो तो यहाँ पर पूरे गृह जिले में या फिर विकासखंड या तहसील स्तर पर यहाँ पर आप उसका जो सिलेक्शन है वो यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपको प्रेफरेंस देना है, जैसे आपको मान लीजिए स्टेनोग्राफर का पहले देना है ये आईटीआई में, तो इस पर टिक करेंगे तो इस एरो से आप इसे ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऊपर नीचे इस एरो से ले जाना है तो ऊपर नीचे भी आप अपना प्रेफरेंस दे देना है इस तरीके से। यहाँ पर दोस्तों जो भी नंबर पे आपको रखना है पहले नंबर पर, तो यहाँ से एरो से सेलेक्ट करके आपको ऊपर नीचे कर लेना है। तो दोस्तों आप ये अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर पहले ग्रुप ए और बी सेलेक्ट कर लेना है और कौन से स्तर पर आपको आईटीआई चाहिए वो यहाँ पर उसी प्रकार से लिस्ट ओपन होगी। तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग ये सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको लगता है कि आपका प्रेफरेंस सही है तो यहाँ पर दोस्तों आपको नेक्स्ट बटन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगली स्टेप आती है यहाँ पर निजी आईटीआई के आवेदित कोर्स ग्रुप चयन करें। तो यहाँ पर दोस्तों आपने दोनों के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पर आपको निजी आईटीआई के लिए भी करना है। तो यहाँ पर अपना ग्रुप सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सो आईटीआई ग्रुप, तो यहाँ पर अपनी प्राथमिकता के अनुसार नीचे बाईं ओर दी गई आईटीआई सूची में आईटीआई पर क्लिक करके पश्चात चुने बटन पर क्लिक करें। तो यहाँ पर दोस्तों सो आईटीआई इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। ग्रुप ए आप चाहते हैं दोनों ग्रुप में चाहिए तो दोनों ग्रुप भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो भी प्राइवेट आईटीआई चाहिए यहाँ पर निजी आईटीआई, तो जैसे मान लीजिए ये चाहिए तो यहाँ पर चुने, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसमें जो भी ट्रेड्स है वो यहाँ पर प्रदर्शित हो जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों ये आईटीआई में यहाँ पर computer operator and programming assistant NCVT से है और यहाँ पर सर्वेयर की है। तो यहाँ पर मान लीजिए ये चाहिए तो ये इस पर टिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड में यहाँ पर आपका जो सीक्वेंस है वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आप चयनित आईटीआई जो किया है वो उसकी लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर मान लीजिए आपको दूसरी ये चाहिए और यहाँ पर चुने, इस पर टिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आईटीआई का आप प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो यहाँ पर इस तरीके से आपको सेलेक्ट करके आपको इस तरीके से अगर दिखाता है तो आपकी शैक्षणिक योग्यता के अनुसार ही यहाँ पर प्रदर्शित होगा।
आपका जो भी है वो कोर्स। उसके बाद में यहाँ पर चार पाँच जितने भी आप चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको लगता है कि ये ठीक है तो आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर फिर आपको आपने जो भी डिटेल्स भरी है वो यहाँ पर प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है कि सारी डिटेल सही है। अगर आपको लगता है कि सारी डिटेल सही है तो यहाँ पर सहमत हैं इस वाले ऑप्शन पर आपको टिक करना है और प्रोसीड टू पेमेंट इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। State Bank of India payment gateway या फिर Union Bank of India payment gateway, कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करके प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने फॉर्म की पेमेंट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आप यहाँ पर डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग या फिर यूपीआई या फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम किससे करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे क्यूआर कोड के माध्यम से करना चाहते हैं तो क्यूआर कोड सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर पे नाउ इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दोस्तों क्यूआर कोड शो हो जाएगा। तो इसको आपको स्कैन करके अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है। जैसे ही पेमेंट हो जाएगी तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप UP ITI 2024 का एडमिशन फॉर्म घर बैठे भर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।